अगर आप एक मोनिटर खाइदना जा रहा है तो इसा मोनिटर लीजी गए जिसमें USB पोर्ट आता हूँ यह बहुत ज़रूरी है अभी हाल ही में मैं अपने मोबाइल को मोनिटर से करेंट करना चाह रहा था मोनिटर से तो जब मैंने मोनिटर के पीछे देखा तो उसमें एक भी पोर्ट मोजुद नहीं था हाला कि जो मोनिटर था वो काफी महेंगा था और काफी अच्छी रेपूटेट ब्राइंट कंपनी के तरफ से था तो उसमें अगर मुझे अपने मोबाइल को से करनेट करना है तो यान है कि मैं ऐसी गेबल लाओं जो कि टाइप-C को HDMI में कनवर्ट कर रहे हैं जिसके लिए मुझे 1500 और खर्च करना पड़ेगा इसलिए मैं आपको रेकमेंट करूंगा अगर आप मोनिटर लेने जा रहे हैं तो ऐसा लीजे यो USB पोर्ट के साथ आता हो और आजकल तो क प्राइज भी बढ़ने लगेगा इसलिए हमने कुशिश की है इस वीडियो में कि एसे मोनिटर आपको बताया है जिसमें जो प्राइज है वो बजर फ्रेंडली हो और मोनिटर अच्छी कंपनी के तरफ से आते हो और अच्छे सारे उनमें पोर्ट मोजूद हो वीडियो को बेस्ट वाले यहां मिलता है आपको शांदार कंपेरिजन बहतरी रिव्यू ऐसी वीडियो पाते हैं रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रू कीजिए जो प्रोड़क्ट की हम आपको प्राइज बताते हैं वो घरती बढ़ती रहती है इसलिए सभी की लिंक्स नीच साथ है जो काफी famous और reputed brand है और इसका जो design है यानि कि इसका जो stain पर यह पूरी गोल घुम जाती है यह जो screen है यह गोल घुम सकती है खड़ी size में यह R size में रह सकती है इसकी features की बात कर लेते हैं इसका जो model number है वह है P2419H इसका जो screen size है वह है 24 inch का जो काफी अच्छी बात ह है और इसमें IPS panel आपको मिलता है इसका resolution 1920 x 1080 इसका resolution है और इसमें HDMI और VGA port की बात करें तो दोनों port इसके अंदर मौजूद है आप देख सकते हैं VGA और HDMI दोनों port इसमें मौजूद है इसमें USB port की बात करें तो चार USB port इसमें आपको मिलते हैं दो USB port आपको दिख रहा होंगे और दो जो अलग USB port हैं वो आपको स्क्रीन के अंदर आपको मिलते हैं स्क्रीन में fit रहते हैं इसके बाए display port भी आपको इसमें मिलता है इसमें काफी सारे ports आप देख सकते हैं आप इसा ही monitor लीजी जिसमें USB port बहुत सारे हों और अगर आप चाहें तो इसा ले सकते हैं जिसम स्क्रीन में मिलता है invenged speaker इसके अंदर आपको नहीं मिलता है और इसके मike भी आपको नहीं मिलता है और कोई camera भी इसके अंधर नई है अब बात करते है aspect ratio की 16 ratio 9 Sum deux में आपको ratio मिलता है और इसका response time जो है normal में 8 millisecond का है और फास्ट में 5ms का है कि इसके बाद वाल मॉइंट की बात करते हैं अनके कैस को आप दिवाल पर टांग सकते हैं तो इसा कोई सिस्टेम इसके मौजूद नहीं है देखिए वहाँ डिटेल में तो विजर माउंट भी लिखा हुआ है विजर माउंट एक सिस्टेम आता है टांगने का लेकिन आप एक मौनिटर है वह है लिनवा का थिंक विजन T22V 10 मौनिटर यह जो मौनिटर है जो डेल के अंदर कमी थी वह इसमें आपकी पूरी हो जाएगी लगबग क्योंकि इसमें केमरा दिया गया है और इसको जो डिजायर है वह भी अच्छा है इसके फीचर की बात कर लेते हैं तो इ फेशडी IPS पेनल है इसका जब मैं देख रहा था तो सब जगह तो IPS लिखा हुआ है और लेकिन एक जगह VA पेनल लिखा था तो मैंने इसकी जो ओफिचल साइड है वह जाकर चेक है तो वहां पर भी IPS पेनल लिखा था क्योंकि IPS पेनल अच्छा होता है VA और TN से मेरे खाल से क क्योंकि अगर आप हेवी ग्राफिक्स पर काम करते है या गेमिंग में जो ग्राफिक्स चलते है उसके लिख 10 पेनल का सित्माल किया जाता है लेकिन IPS पेनल मेरे खाल से अच्छा होता है और काफी काम में और सब और प्रपर्स में यूज़ कर सकते है IPS पेनल को आपको मिलता है और HDMI और VGA दोनों का support आपको मिलता है और USB port की बात करें तो दो port आपके पीछे रहते हैं और दो port यह साइड में आपको मिलते है टोटल चार port रहते है मेरे खाल से चार port हैं अब उसमें clear नहीं लिगा कि पांच port है या चार है लेकिन चार तो हैं यह तो इत display port की तो display port इसमें आपको दिया गया है और inbuilt speaker दिया गया है यह काफी अच्छी बात है यह बहुत ज़रूरी चीज़ है inbuilt speaker माली जिए मैं इस monitor को लाकर अपने mobile से connect करूँ तो अगर मैं कुछ play करना चाहूं तो वो चलेगा उमीद तो है speaker इसमें मौजूद है इसके अंदर monitor mic भी है और इसके अंदर आपको VPN भी मिलता है privacy log के साथ काफी अच्छा है जैसे कि आप meeting वगएरा जैसा करना हो तो इसमें काफी अच्छा है जो आपकी online meeting चलती है aspect ratio की बात के तो solar ratio 9 का आपको मिलता है और response times में 4ms का है इसमें जो mount का system है वो mount का system नहीं है यह wall mount नहीं है कंपनी क्लेम करती है विजर mount का शायद क्लेम करती है तो एक बार आप clear कर लीजेगा यानि कि आप इसको सिर्फ डेक्स पर रख सकते हैं आप चाहें इसको दिवाल पर टांग दिए लटकाते हैं वो इसमें मुझे नहीं लगता होगा क्योंकि मैं ऐसा monitor लेना चाह रहा था जिसमें आप दिवार पर भी इसको टांग सकें लेकिन बहुत कम monitor से आते हैं आचकल क्योंकि वो अलगी system हो जाता है पूरा इसलिए एक बार आप देख लीजिएगा इसमें mount का system नहीं है अगर आप इससे ठीक आप desk पर रखके काम कर सकते हैं तो आप ले सकते हैं काफी दिस्क्रिप्शन में दे दी गई है आपको उनसा monitor खाईदने वाले हैं डेल का या लिनवो का कमेंट में लिख के बताएगा दोने की links नीचे description में दे दी गई है वह जाकर आप इनका latest price check कर सकते हैं और खाईदने चाहें तो खाईद भी सकते हैं अगर आपको monitor से related कोई सव पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं मों कोशिच करूंगा उसका जवाब देने की कमेंट में लिख के ज़रू बताएगा ऐसी वीडियो इस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए थैंक्यू